इनके लब रंगी की निछावर
हाय
थी कि जिसने
हाय
अच्छा जी, पढ़ सकते हैं, इसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं है, क्योंकि जनाजे का जो वज़ू होता है ना, वज़ू तो वही है। तो जनाजे के वज़ू से नमाज़ पंजगाना भी अदा हो सकती हैं, कुरान मुक़द्दस भी पढ़ सकते हैं, बल्कि उस जनाजे से दूसरा जनाजा आए तो उसको भी पढ़ सकते हैं, इसके अंदर कोई हर्ज वाली बात नहीं है। इसी तरह फ़तावा बहरुल उलूम में मुफ्ती साहब ने फ़तावा रज़विया के हवाले से इरशाद फरमाया कि जो लोगों में मशहूर है कि नमाज़ जो है पंजगाना वो जनाजे के वज़ू से नहीं हो सकती, मतलब जिस वज़ू से जनाजे की नमाज़ पढ़ी अगली नमाज़ उससे नहीं होगी, दूसरा वज़ू करना पड़ेगा, ये गलत है। बल्कि किसी फ़र्ज़ किफ़ाया के वज़ू से फ़र्ज़ ऐन को अदा किया जा सकता है। मतलब ये कि जनाजे के वज़ू से सारी नमाज़ें दिन में पढ़ी जा सकती हैं, अगर उस शख्स का वज़ू बाकी हो तो इसमें कोई हर्ज़ वाली बात नहीं है। और ये जो लोगों में मशहूर है कि जनाजे के वज़ू से नमाज़ें दूसरी नहीं होगी, यह गलत है और जाहिलों की बातें हैं, लिहाजा इनसे बचना चाहिए और इन बातों को आम भी नहीं करनी चाहिए। अगर कहीं मशहूर है तो उनको रोकना चाहिए और उनको भी बताना चाहिए कि ऐसा मसला नहीं है कि जनाजे के वज़ू से नमाज़ नहीं होगी, हो सकती है और नमाज़ पढ़ सकते हैं। फ़तावा रज़विया में भी इसी तरह दर्ज है।
पत्थर में हसन लाले पुरनवार बनाया।
हाय पुरनवार हाय।